गाइज Meesho ने रातों रात अपने एल्गोरिथम में एक बड़ा अपडेट किया जिससे Delhivery Courier के यहाँ पे नींद उड़ गई। गाइज अगर आप Meesho पे सेलिंग कर रहे हो तो ये वीडियो आपको ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे Delhivery Courier के साथ साथ आपके भी बिजनेस में इसका इफेक्ट पड़ने वाला है। पूरे डिटेल में वीडियो बताने वाला हूं कि क्या है ये पूरा एल्गोरिथम चेंज Meesho का। बने रहें इस वीडियो के साथ। दोस्तों Meesho एक ऐसा मार्केट प्लेस है जो अपने ऑर्डर्स को शिफ्ट करने के लिए most of three P L courier पे डिपेंडेड है। Meesho अपने 80% जो ऑर्डर है वो three P L courier like Delhivery, Ecom, Express Bin इनके थ्रू डिलीवर करवाता है और जो रिमेनिंग 20% ऑर्डर है वो अपने इन हाउस यानी खुद के कुरियर Valmo से डिलीवर करवाता है। Meesho ने हाल ही में Valmo को लॉन्च किया था और अभी Valmo 5000 पिन कोड में जो इंडिया में है वो अवेलेबल है और लगभग 20% जो ऑर्डर है Meesho का वो Valmo ही हैंडल करता है। गाइज ये जो 80% ऑर्डर हैं जो थ्री पी एल कुरियर हैंडल करते हैं उसमें भी मोस्ट ऑफ द ऑर्डर्स जो होते हैं लगभग 65 टू 60% ऑर्डर वो Delhivery Courier ही हैंडल करती है। लेकिन Meesho ने अपने एल्गोरिथम में एक बड़ा बदलाव किया है और यहाँ पर Delhivery Courier को Meesho ने डाउनग्रेड कर दिया है। Meesho का कहना है Delhivery Courier एक volatile कंपनी है और अनस्टेबल उनका शिपमेंट है, ऐसा Meesho का कहना है। और ये कह के Meesho ने यहाँ पे Delhivery Courier को डाउनग्रेड कर दिया। गाइज काफ़ी दिनों से सेलर्स के मैसेज आ रहे हैं कि उनके जो पिकअप्स हैं वो Delhivery Courier को नहीं जा रहे, या तो Valmo को जा रहा है या अदर्स कुरियर को जा रहे हैं और Delhivery को काफ़ी कम जा रहा है। ऐसा इसलिए ही हो रहा है क्योंकि Meesho ने Delhivery को डाउनग्रेड कर दिया है। अब सेलर्स को भी यहाँ पर वरी है क्योंकि Delhivery जो है वो काफ़ी अच्छा उनके प्रोडक्ट्स को डिलीवर करवाता था। मैं खुद Meesho पे सेलिंग करता हूँ, वो मोस्ट ऑफ द जो कुरियर हमारा जाता था वो Delhivery से जाता था और Delhivery का जो डिलीवर करने का जो परसेंटेज है वो काफ़ी अच्छा था अदर कुरियर से। लेकिन अब क्या हो रहा है कि Delhivery को काफ़ी कम ऑर्डर जा रहे हैं और अदर्स कुरियर्स को जा रहे हैं, Valmo को जा रहे हैं। अगर आपके सिटी में Valmo नहीं है तो अदर्स कुरियर को जा रहा है और Delhivery की जो प्रेफरेंस है काफ़ी कम कर दी गई है Meesho की तरफ से। गाइज Meesho का यहाँ पर प्लान ये है कि वो अब अपने जो ऑर्डर्स हैं ज़्यादा से ज़्यादा Valmo कुरियर के थ्रू ही डिलीवर करवाएगा, क्योंकि वो उसकी खुद की इन हाउस कुरियर सर्विस है। और इसीलिए गाइज आपने देखा होगा कि लास्ट वन वीक से अगर आप ऑर्डर्स जनरेट कर रहे हो तो मोस्ट ऑफ द ऑर्डर या तो Valmo को जा रहा है या अदर कुरियर को जा रहे हैं और Delhivery को काफ़ी कम ऑर्डर्स जा रहे हैं, क्योंकि Delhivery को यहाँ पर डाउनग्रेड कर दिया गया है Meesho की तरफ से। और Meesho का ये भी कहना है कि जो Valmo है उन पे जो कॉस्ट आता है एक ऑर्डर को शिफ्ट करने का वो अदर थ्री पी एल सर्विस से फाइव से सिक्स परसेंट तक कम आता है।
तो ये किसी एक सेलर के साथ नहीं हो रहा है, ऑल ओवर इंडिया Meesho के सभी सेलर के साथ हो रहा है, क्योंकि Meesho ने ये नया एल्गोरिथम अप्लाई कर दिया है। तो आपके भी सेलर पैनल में ये दिक्कत हो रही है कि आप डिलीवरी केस आईडी भी क्रिएट करके ब्लॉक करवा रहे हो तब भी नहीं हो रहा है, तो ऐसा अब नहीं होगा क्योंकि Meesho ने यहाँ पे डाउनलोड क्रिएट कर दिया है। अब Meesho जब अपनी तरफ से इसे सही करेगा या फिर उसका माइंड चेंज होगा, उसके जो सिस्टम है उसमें डिलीवरी को प्रेफरेंस अगर मिलेगी या फिर डिलीवरी और Meesho का कुछ इस तरह का कंबाइंड कुछ होता है यहाँ पर कॉन्टैक्ट, तो हो सकता है कि डिलीवरी को फिर से स्टार्ट करे Meesho. लेकिन Meesho का अभी जो प्लान है वो है Valmo को ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर पिकअप करवाना और उसी के थ्रू यहाँ पर काम करना। आने वाले फ्यूचर में आपको Valmo के ही थ्रू Meesho का ज़्यादातर ऑर्डर जो है वो डिलीवर होना स्टार्ट होगा। तो गाइज ये एक छोटा सा वीडियो था जहां मैंने आपको अपडेट दिया कि डिलीवरी को डाउनलोड डाउनग्रेड किया गया है और अदर कुरियर्स को अगर आपके ऑर्डर्स जा रहे हैं तो आपकी गलती नहीं है, ये Meesho का जो नया अपडेट है उसी के कारण हो रहा है। तो I hope दोस्तों ये वीडियो जो है आपको पसंद आया हो, नॉलेजेबल लगा हो। ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल के लिए सब्सक्राइब। इस चैनल पर मैं आपके लिए ई कॉमर्स से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। Thank you guys for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।